हम और आप दिगंबर जैनाचार्य श्री पूज्यपाद स्वामी विरचित जैनेन्द्र व्याकरण जैनेन्द्र महावृत्ति का अध्ययन कर रहे हैं। इस जैनेन्द्र महावृत्ति के अध्ययन में हम और आप एंगोती पदांतात सूत्र के माध्यम से पूर्व रूप संधि को जान रहे थे और पूर्व रूप संधि को जानते हुए मुने धन अनग, अनग का जो आ है वो एंग प्रत्याहार के होने पर पूर्व रूप होता है। उसी के अंतर्गत हमने शंका समाधान रखी। आचार्य भगवंत ने कहा कि एच इति किम, एच प्रत्याहार हो एंग प्रत्याहार हो, ऐसा क्यों कहा? एंग किम, एंगः इति किम, एंग प्रत्याहार हो ऐसा क्यों कहा? तो यहाँ पर सूत्र के अंतर्गत जो जो शर्तें बताई गई थी, एंगोती पदांतात के एंगः पदांतात अति परतः द्वयो एकः पूर्वो भवति, दोनों के स्थान पर एक पूर्व रूप आदेश होता है। तो पूर्व रूप आदेश होने पर जो सामने वाले पद का आकार था वो ए में आके मिल जाता था, इसी को बोलते हैं पूर्व रूप संधि। तो एंगा इति किम, ऐसा प्रश्न किया गया कि एंग प्रत्याहार हो ऐसा क्यों कहा? तो दृष्टांत दिया दधि धन अत्र, यहाँ पर पदांत है, सामने आकार है, लेकिन पूर्व पद में एंग प्रत्याहार नहीं होने के कारण यहाँ पर अची को यण सूत्र से ई के स्थान पर या आदेश हुआ। फिर सामने वालों ने प्रश्न किया अति इति किम, सामने अत हो आकार हो ऐसा क्यों कहा? तो उन्होंने दृष्टांत दिया पटो धन इह, यहाँ पर पूर्व पद में एंग प्रत्याहार है, लेकिन सामने आकार नहीं होने के कारण यह सूत्र कार्य नहीं करके एचो यवा यावाह सूत्र के माध्यम से ओ के स्थान पर अब आदेश हो जाएगा तो बन जाएगा पट वी है। यदि हम बयोखम्बा सूत्र लगाएंगे तो वकार का लोप भी किया जा सकता है, पट ही है। फिर का तपर करणम किम, तपर का मतलब होता है ता परे, अति कहा है अति, अति माने आ के बाद में ता है, तो कहते तपर करणम किम, तपर क्यों कहा? तपर कहने का मतलब है कि ह्रस्व आकार हो, ऐसा क्यों कहा? अवर्ण कह देते, कहते नहीं। तपर करणम का मतलब है कि ह्रस्व आकार ही होना चाहिए। उसके लिए दृष्टांत आचार्य भगवंत ने दिया पटो धन आयाही। अब पटो पदांत है, आयाही भी पदांत है, लेकिन सामने अत माने आकार नहीं होने के कारण एंगोती पदांता सूत्र से पूर्व रूप नहीं होगा, एचो यवा यावा से अब आदेश हो जाएगा पटवायाही अथवा पट आयाही। फिर कहते पदांतात इति किम, पदांत हो ऐसा क्यों कहा? पदांत हो ऐसा क्यों कहा? तो आचार्य भगवंत कहते हैं पदांत कहने से इसका मतलब यह है कि ने धन अनम, यहां पर ए है और अनम, अब यहां पर ना कोई ने का अर्थ है ना अनम का अर्थ है, दोनों जब मिलेंगे तभी पद बनेगा। तो यहाँ पर ने धन अनम होते हुए भी पदांत का अभाव है, इसलिए एचो यवा यावा से प्रयोग करेंगे तो नयनम बन जाएगा। ऐसे ही मुने धन अस यानी कि इरेद्रो जसी, मुनि शब्द से जब इरेद्रो जसी लगाएंगे तो ई के स्थान पर ए हो जाएगा, और सामने जस का रहने वाला जो अस है तो यहां भी आकार है और यहाँ पर पूर्व पद में ए है, लेकिन प्रकृति विभक्ते हो उपलब्ध पदम। प्रकृति और विभक्ति दोनों जब एक रूपता को प्राप्त हो जाते हैं तब वह पद बनता है। इसलिए मुनयः यहाँ पर भी एंगोती पदांतात सूत्र का प्रयोग नहीं हुआ। अब इसी संदर्भ में हमारे बीच में शब्द है गोधन अग्रम। अब गो में ओ है, एंग प्रत्याहार है और सामने अग्रम हमारे बीच में है। गोधन अग्रम। सर्वप्रथम यहाँ पर एचो यवा यावाह सूत्र की प्राप्ति है। उसके बाद एंगोती पदांतात सूत्र कहता है कि अंत में एंग प्रत्याहार हो और सामने आकार हो तो पूर्व रूप एकादेश होता है। इन दोनों को बात करके सूत्र आता है सर्वत्र विवासा गो। यह सूत्र कहता है कि एंगंतस्य गो अतिवा प्रकृति भावा पदांते। कहते एंगंतस्य को एंग अंत में हो, ऐसा गो शब्द के सामने अति माने आकार के होने पर विकल्प से प्रकृति भाव होता है। अब प्रकृति भाव का मतलब है कि जो शब्द जैसा है वैसा ही रहने दिया जाए, उसको कहा जाता है प्रकृति भाव। तो यहाँ पर गोधन अग्रम सर्वत्र विवासा गो के माध्यम से जो शब्द है जैसा है वैसा का वैसा ही रहेगा। तो पहला प्रयोग बन गया गोधन अग्रम। फिर एक अगला सूत्र आता है, क्योंकि ये सूत्र विकल्प से लगता है, गेंगंत से गो रति वा प्रकृति भावा पदांते। यह सूत्र विकल्प से लगता है। जब यह सूत्र भी अपना कार्य नहीं करेगा तो उसके बाद सूत्र आता है विवासान्यत्र। विवासान्यत्र अर्थात गो शब्द के सामने अच हो, उस गो शब्द के सामने अच के होने पर गो को अवंग आदेश होता है इंद्र शब्द को छोड़कर। अर्थात इंद्र शब्द के होने पर अगला सूत्र हमारे बीच में आएगा। यहाँ पर सामान्यतया कहा जा रहा है कि गो शब्द के सामने अच प्रत्याहार हो तो विकल्प से गो शब्द को अवंग आदेश होता है, अवंग।
अब यहाँ पर फिर विचार किया जाता है कि गो शब्द के स्थान पर अवंग आदेश आचार्य भगवंत कह रहे हैं, तो क्या पूरे गो शब्द के स्थान पर अवंग आदेश करना है कि किसके स्थान पर अवंग आदेश करना है? तो आचार्य भगवंत एक सूत्र देते हैं, सित सर्वस्व। सित सर्वस्व का मतलब होता है सा इत सर्वस्व। तालव्य सकार का जहां पर इत अनुबंध होकर खम हुआ हो उसकी सित संज्ञा होती है, उसको सित कहते हैं। तो कहते हैं सित सर्वस्व सिदादेशः सर्वस्व स्थाने वेदितव्यः। जो सित आदेश किया है अर्थात सकार का अनुबंध लोप किया है, इत संज्ञा की है, और इत संज्ञा करके नासा खम तस्य खम, उस इत संज्ञा का लोप हो जाता है, और लोप हो जाने पर पूरे के स्थान पर होता है सर्वस्व स्थाने, पूरे गो शब्द के स्थान पर अवंग आदेश होता है। लेकिन अवंग आदेश में कोई सकार की संज्ञा तो है नहीं है, सकार का लोप तो हुआ नहीं है। जब सकार की संज्ञा नहीं है तो फिर ये सूत्र अपना कार्य नहीं करेगा। फिर गाड़ी हमारी जहां थी वहीं की वहीं खड़ी हुई है कि हमें गो शब्द के स्थान पर अवंग आदेश करने के लिए कहा जा रहा है, तो हम किसके स्थान पर अवंग आदेश करें? तो पुनः आचार्य भगवंत एक सूत्र देते हैं, ङित। ङित का मतलब होता है कि जिन शब्दों में, जिन प्रत्ययों में ङा का इत होता है, ङा की इत संज्ञा होके नासा खम तस्य खम ये कार्य होता है, उसको अंत के स्थान पर होता है गित यह आदेशः अनेक काला सो अंते अला स्थाने भवति। जो गा की अनुबंध संज्ञा जिसमें होती है, गा का इत जहां पर होता है, ऐसे गा के इत होने पर उन शब्दों में अनेक अल होना चाहिए। अवंग आदेश में चार अल हैं। अल का मतलब होता है ऐ ओण रेल रक ए ओंग है वरट लण यम गण नम झमे घण दस जब गण दस कप छटत चट तव कपै ससर हल। पूरा प्रत्याहार, पूरे चौदह का चौदह सूत्र उस अल प्रत्याहार के अंतर्गत आ जाते हैं। तो कहते हैं अनेक अल हो तो अवंग आदेश में चार अल हैं। सबसे पहले आ, फिर वा, फिर वा में रहने वाला आ और ङ।
एक से अधिक अल जिसमें होते हैं उसे अनेक अल कहते हैं। तो यह चार अल होने के कारण अंतस्य गिद एव अनेकाल अंतस्य स्थाने, अंत के स्थान पर होगा। अब अंत क्या है गो शब्द में? कहते हैं ओ। ओ के स्थान पर अवंग आदेश हो जाएगा, का अनुबंध होकर अब शेष बचेगा स्वर सहित। ग अवंग आदेश में अब, और उसके बाद में अग्रम हमारे सामने लिखा ही हुआ है। उस अग्रम को देखकर अर्थात अच को देखकर गो शब्द के ओ के स्थान पर अवंग आदेश होगा। गा का अनुबंध है, गा की संज्ञा है, इसलिए गित सूत्र की सहायता से अंत ओ के स्थान पर अवंग आदेश होगा स्वर सहित। गा का अनुबंध होने पर वा में आकार है, वा में आकार और सामने अग्रम का भी आकार है, अर्थात आमने सामने स्वसंज्ञक वर्ण है। स्वसंज्ञक वर्ण का मतलब होता है सवर्ण, परस्पर में एक रूप वाले शब्द विराजमान है। तो सूत्र लगता है स्वे को दी। स्वे को दी सूत्र कहता है कि स्वसंज्ञक अप्रत्याहार के होने पर परस्पर में दोनों के स्थान पर एक रूप आदेश होता है दी, अर्थात दीर्घ रूप आदेश हो जाता है। तो यहाँ पर दीर्घ रूप आदेश होता है तो बन जाएगा गवाग्रम, गोधन अग्रम गवाग्रम। लेकिन ये सूत्र भी विकल्प से लगता है, विभाषा अन्यत्र। विभाषा माने विकल्प से, अन्यत्र माने अन्य जगह विकल्प से लगता है। अन्यत्र कहने का अभिप्राय ये है कि इसके बाद में एक सूत्र और आएगा हमारे पास में। आचार्य भगवंत कहेंगे गोरिंद्रे वंग। वो गोरिंद्रे वंग सूत्र जो है वो चौथे अध्याय के तीसरे पाद का 101 नंबर का सूत्र है। और विवासा नेत्र चौथे अध्याय के तीसरे पाद का 102 नंबर का सूत्र है। तो ये अन्यत्र का मतलब यही है कि इंद्र शब्द को छोड़कर, इंद्र शब्द से रहित अगर अच हो गो शब्द के सामने तो वहां पर विकल्प से अवंग आदेश होता है, परंतु इंद्र शब्द में नित्य ही अवंग आदेश होता है, इसलिए अन्यत्र का मतलब है इंद्र शब्द से रहित, क्योंकि इसके पूर्व का सूत्र वो वाला है। तो यहाँ पर विकल्प से आदेश होता था, तो विकल्प से आदेश होने पर बन जाएगा गवाग्रम, परंतु ये भी विकल्प से लग रहा है। अब आगे हम क्या करें, तो फिर कहते हैं अब आपके पास में एक ही सूत्र होता है, गोरति वा पदांतात, अर्थात एंगोती पदांतात, यही सूत्र मात्र आपके पास में है, एंगोती पदांतात। गो शब्द जो एगंत है उसके सामने अत माने आकार है और पदांत का विषय, तो दोनों के स्थान पर एक रूप आदेश हो जाता है, अर्थात आकार जो है अवक अग, है वो उसमें जाके मिल जाएगा। अग्रम का जो आकार है वो सामने गो शब्द में रहने वाला जो है, है वो है, उसमें जाके मिल जाएगा। तो तीसरा प्रयोग सिद्ध होगा गो अग्रम। आज अब पूर्व रूप हो जाता है तो उसकी पहचान के लिए अवग्रह खंडाकार एस का चिन्ह निर्धारित हो जाता है। तो यहाँ पर गो शब्द के साथ तीन प्रयोग सिद्ध होते हैं। सबसे पहला गो अजीनम सर्वत्र विवासा गो के माध्यम से प्रकृति भाव, फिर गो अग्रम, पहला बनेगा गो अग्रम, फिर दूसरे नंबर पर बनेगा गवाग्रम, विवासा नेत्र से अवंग आदेश, स्वे को दी से दीर्घ आदेश। और ये दोनों सूत्र विकल्प से ही कार्य करते हैं। और जब ये दोनों सूत्र विकल्प से कार्य करते हैं तो पहला सूत्र हमारे बीच में एंगोती पदांतात जो सूत्र है, उस सूत्र से पूर्व रूप एक आदेश होकर प्रयोग बनेगा गोग्रम। तो यहाँ पर गो शब्द के साथ में तीन प्रयोग सिद्ध होते हैं, ऐसा जानना चाहिए। पहला प्रयोग गो अग्रम, दूसरा प्रयोग गवाग्रम और तीसरा प्रयोग गोग्रम। ये तीन प्रयोग सिद्ध हो जाते हैं। अब इसी सूत्र के अंतर्गत गोधन अक्ष, अब गोधन अक्ष में भी यही बात है कि गो के सामने अक्ष माने आकार है, तो यहाँ पर ए एचो यवा यावा सूत्र लगना चाहिए। फिर एंगोती पदांतात सूत्र लगना चाहिए। फिर सर्वत्र विवासा गो ये विकल्प से लगना चाहिए। फिर विवासा नेत्र यह भी सूत्र से अवंग आदेश विकल्प से होना चाहिए। तो इस सबका समाधान हेतु आचार्य भगवंत कहते हैं विवासा ग्रहणात् यह नित्यम भवति। विवासा ग्रहणात् यह नित्यम भवति। विवासा के ग्रहण करने से नित्य ही अब आदेश होता है, अवंग आदेश होता है, ऐसा जानना चाहिए। जब गो के सामने अक्ष है तो यहाँ पर नित्य ही अवंग आदेश होगा, तो अक्ष के तीन रूप नहीं बनेंगे, केवल एक ही रूप बनेगा, अवंग आदेश होकर गा का अनुबंध, क्योंकि गित सूत्र के माध्यम से अंत ओ के स्थान पर अवंग आदेश होगा। और अवंग आदेश होने पर गा अब अक्ष, यहाँ पर स्वे को दी सर्वप्रथम आदेश सूत्र की प्राप्ति होती है, परंतु आदेश सूत्र के बाद सूत्र आता है स्वे को दी। स्वसंज्ञक अक प्रत्याहार के होने पर परस्पर में दोनों के स्थान पर एक दीर्घ आदेश होता है, तो दीर्घ आदेश होने पर शब्द बन जाता है गवाक्ष। गवाक्ष। अब इसी के साथ गो के सामने इंद्र शब्द आता है, गो धन इंद्र। अब यहाँ पर गो के सामने इंद्र है, आ नहीं है, आकार नहीं है, ई है, इंद्र है, तो गो धन इंद्र, यहाँ पर एचो यवा यावाह सूत्र की प्राप्ति है। एंगोती पदांता सूत्र लग नहीं सकता, लेकिन विवासा नेत्र जरूर लग सकता है कि यहाँ पर अच है, लेकिन वह सूत्र में ही कह रहा है कि इंद्र शब्दात अन्यत, इंद्र शब्द को छोड़कर अन्य शब्दों के स्थान पर अवंग आदेश होता है, क्योंकि इंद्र शब्द के लिए गोर इंद्रे वंग, ये सूत्र चार चौथे अध्याय के तीसरे पाद का 101 नंबर का सूत्र है।
और विवासा नेत्र ये चौथे अध्याय के तीसरे पाद का 102 नंबर का सूत्र है, यानी कि इंद्र शब्द के होने वाला सूत्र पूर्व है और ये विकल्प से अवंग आदेश करने वाला सूत्र वाद का है, तो वहां तक पहुंचने की आवश्यकता ही नहीं है। तो यहाँ पर केवल एक ही सूत्र की प्राप्ति है, एचो यवा यावा। और एचो यवा यावा सूत्र से अवंग आदेश की प्राप्ति होने पर सूत्र आता है गोरिंद्रे वंग। गोरिंद्रे वंग सूत्र कहता है कि गो शब्द के सामने इंद्र शब्द हो तो उसको अवंग आदेश होता है। अलग से सूत्र कहे जाने का मतलब प्रयोजन यही है कि इस सूत्र में विकल्प नहीं है और पहले इंद्र शब्द के लिए बात रखी है, फिर इंद्र के बाद में यदि कोई अन्य चाहता है तो वहां पर विकल्प से विवासा नेत्र सूत्र से अवंग आदेश होता है। तो यहाँ पर गोर इंद्रे वंग सूत्र के माध्यम से गो शब्द को अवंग आदेश होता है गित सूत्र की सहायता से, क्योंकि गा का अनुबंध है इसलिए अंतिम ओ के स्थान पर अवंग आदेश होगा ग अव धन इंद्र। अब जो गा हलंत है, व्यंजन है, उसमें अब का आ मिल जाएगा। अब हमारी स्थिति है वहां में आ है, सामने इंद्र ई है, तो सबसे पहले आदेश सूत्र की प्राप्ति हमें यहाँ होती है और उस आदेश सूत्र के माध्यम से अवर्ण के सामने एक प्रत्याहार है। वैसे तो सूत्र कहता है कि अच प्रत्याहार होना चाहिए, तो अच प्रत्याहार है, लेकिन एचेप सूत्र ने एच को ग्रहण कर लेता है, स्वे को दी स्वसंज्ञक वर्ण को ग्रहण कर लेता है, इसलिए शेष बचते हैं तो एक प्रत्याहार बचता है। तो एक प्रत्याहार के होने पर गुण रूप एक आदेश होता है, एक आदेश होता है, और आ और ई मिलकर के दोनों के स्थान पर एक ए एप आदेश होकर गवेंद्राह यह प्रयोग सिद्ध होता है। गवेंद्राह गवाम इंद्राह गवेंद्राह, ये प्रयोग सिद्ध हो जाने पर अब आगे हमारे बीच में संधियां आएंगी प्रकृति भाव, और प्रकृति भाव संधि के माध्यम से हम आगे की प्रक्रिया को आपके बीच में रखेंगे, जानेंगे। अभी हमने स्वर संबंधी, स्वर संधि संबंधी प्रक्रिया को जाना है, आगे हमारे बीच में आएगी प्रकृति भाव संधि, उसके बारे में जानेंगे। तो आज इतना ही पर्याप्त है कि गो शब्द के सामने आकार हो, अच हो, अक्ष शब्द हो, इंद्र शब्द हो, तो अक्ष और इंद्र शब्द के होने पर एक सूत्र के माध्यम से नित्य आदेश होता है, एक वार्तिक के माध्यम से अवंग आदेश नित्य होता है। लेकिन केवल सामान्य आकार हो तो वहां पर सर्वत्र विभाषा गो से प्रकृति भाव विकल्प से होता है, नहीं तो विभाषा नेत्र सूत्र के माध्यम से भी विकल्प से प्रकृति भाव विकल्प से अवंग आदेश होता है और स्वे को दी होकर तीन प्रयोग सिद्ध हो जाते हैं। एंगोती पदांतात के माध्यम से तीसरा प्रयोग सिद्ध होता है। तो सबसे पहला प्रयोग गो अग्रम सर्वत्र विभाषा गो के माध्यम से सिद्ध होता है। फिर होता है गवाग्रम, ये विभाषा नेत्र सूत्र के माध्यम से सिद्ध होता है। और तीसरा प्रयोग होता है गोग्रम, अर्थात एंगोती पदांतात से ये प्रयोग सिद्ध होता है। तो आज इतना ही पर्याप्त है, शेष चर्चा अगले सत्र में। तब तक के लिए जय जिनेन्द्र, वंदना, सबका यथायोग अभिवादन। जवाणी के ज्ञान ते सूझे लोका।
सूझे लोकालो।